अयोध्या के जिस भव्य मंदिर में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, उस मंदिर की आधार मध्यप्रदेश के पत्थर से रखी गई है। खजुराहो के मंदिर जिन पत्थरों पर स्थित है, उन्हीं छतरपुर जिले से अयोध्या के लिए दो लाख सत्तर हजार मिट्रिक टन पत्थर भेजा गया है। छतरपुर जिले में स्थित एग्रीगेट को आधार के लिए उपयुक्त माना गया। इस पत्थर की खासियत छतरपुर जिले के तत्कालीन कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने डीडी न्यूज संवाददाता आदित्य श्रीवास्तव से खास बातचीत में बताई और ये भी बताया कि कोरोना काल में पत्थर अयोध्या पहुंचाने में करीब 7 महीने का वक्त तो लग गया, साथ ही कई चुनौतियां भी आई, लेकिन भगवान राम के आशीर्वाद से सब संभव होता गया।
22 जनवरी को भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या के भव्य मंदिर में होने जा रही है और लंबे समय से उस मंदिर का निर्माण चल रहा था और वो मंदिर की आधारशिला, जिसे कहें कि बेस जो है, वो बेस में जो पत्थर है वो मध्यप्रदेश से गया हुआ है। जी हाँ, मध्यप्रदेश का एक जिला है छतरपुर, जहां विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो मौजूद है। पत्थरों पर भव्य मंदिर जो है खजुराहो के सदियों से वहां पर मौजूद हैं और जो पत्थर वहां पर होता है उसको उपयुक्त माना गया भगवान राम के अयोध्या में जो मंदिर बन रहा है उसका बेस बनाने के लिए। और जब ये पत्थर जा रहा था, इस पूरी प्रक्रिया के दौरान किस तरीके की प्रक्रिया पूरी हुई है, कितनी क्वांटिटी में पत्थर यहां से गया और क्यों छतरपुर के इस पत्थर को उपयुक्त माना गया, हमारे साथ उस वक्त छतरपुर के कलेक्टर रहे शीलेंद्र सिंह जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत करते हैं दूरदर्शन की में। सबसे पहले तो यही सर, भगवान राम का भव्य मंदिर अब लगभग बन के तैयारी हो गया है, 22 तारीख को अब उसकी प्राण प्रतिष्ठा होनी है। उसका जो बेस है उसका पत्थर मध्यप्रदेश से गया है, जहां आप कलेक्टर रह चुके हैं, डीएम रह चुके हैं छतरपुर से। सर, सबसे पहले तो ये बताइए वो पत्थर आखिर कितनी क्वांटिटी में था और क्या उसकी खासियत थी?
पहले तो मैं आपको ये धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप सब इस चीज़ को मध्यप्रदेश से जोड़ करके देख रहे हैं। जब राम मंदिर निर्माण का प्रक्रिया प्रारंभ हुई तो जो बेस बनना था तो उसमें एक क्वालिटी रखने के लिए जो राम मंदिर ट्रस्ट है उन्होंने सुनिश्चित किया कि भूकंप और उस सब चीज़ों से बचा रहे ये मंदिर और सदियों तक बचा रहे, जन्म जन्म तक बचा रहे। तो उसके लिए उन्होंने उसकी स्ट्रेंथ जो उसमें पत्थर लगना था, गिट्टी और एग्रीगेट जो लगना था, उसको देखा तो छतरपुर का जो एग्रीगेट था उस क्वालिटी का उन्हें मिला। तो जो उस समय राम मंदिर ट्रस्ट के जो अध्यक्ष श्री नृपेंद्र मिश्र जी थे, उन्होंने मेरे से चर्चा की कि हमें एग्रीगेट चाहिए, आपके यहाँ अवेलेबल है, हमें एक निश्चित मात्रा में चाहिए और निश्चित समयावधि में भी चाहिए।
सर, उस समय कोरोना का भी वक्त था और काफ़ी चुनौतियां भी रही होंगी।
निश्चित तौर पे उस समय चूँकि कोरोना का टाइम था, 2021 में ये जून जुलाई था, तो कोरोना का जो सेकेंड वेव का लगभग चल रहा था, ख़त्म होने की स्थिति में था, तो ट्रक वगैरह जो ड्राइवर्स थे, ट्रक चलाने वाले थे, वो तो उनको सबको कोऑर्डिनेट करना पड़ा था। तो कोविड के टाइम पे उस समयावधि में भेजना एक मुसीबत का काम था।
खजुराहो के मंदिर सदियों पुराने हैं सर, जो पत्थरों के बने हुए हैं, क्या यही एक उद्देश्य ये भी मान सकते हैं कि हाँ एक बड़ा सैंपल था वहाँ पे हमारे लिए देखने के लिए?
निश्चित तौर पे जो छतरपुर की टोपोग्राफी है उसमें जो ग्राउंड कंडीशन है, वहाँ पे जो ग्रेनाइट की चट्टानों के ऊपर पूरा एरिया बसा हुआ है, वहाँ पे तो ग्रेनाइट की स्ट्रेंथ बाकी पत्थरों की तुलना में ज़्यादा होती है। तो निश्चित तौर पर जो खजुराहो के मंदिर हैं वो भी उन्हीं चट्टानों के ऊपर बने हुए हैं, तो बेस उनका इसलिए मजबूत है। हो सकता है साइंटिस्ट को जो उन्होंने टेस्ट किए हों वो क्वालिटी उनको वहाँ पे उस कारण से मिली हो।
इतनी क्वांटिटी में वो पत्थर था जो जिसको आपको वहाँ भेजने के लिए कहा गया था?
उसमें जो क्वांटिटी की आवश्यकता थी वो 2,70,000 मिट्रिक टन एग्रीगेट छतरपुर से भेजा गया है, जो कि आधार में लगा हुआ है।
सर, मध्यप्रदेश की अगर बात करें और ख़ासकर व्यक्तिगत तौर पर मैं आपसे अगर ये जानना चाहूँ, क्या इसे भगवान राम के आशीर्वाद से इसको जोड़कर देखना चाहेंगे?
निश्चित तौर पे ये मध्यप्रदेश के लिए भगवान का आशीर्वाद ही है और मैं अपने लिए तो बहुत बड़ा आशीर्वाद मानता हूँ कि उस क्वालिटी का पूरे देश में देखा होगा उनके साइंटिस्ट ने जो बनाने वाले हैं, और वो मध्यप्रदेश में छतरपुर का एग्रीगेट उस क्वालिटी का मिला। और मेरा सौभाग्य इस रूप में है कि मैं उस अवधि में वहाँ पोस्टेड था। अगर मैं उस अवधि में वहाँ नहीं होता जिस समय वो एग्रीगेट की आवश्यकता होती तो मैं सौभाग्यशाली नहीं होता। तो भगवान की ये कृपा मैं मानता हूँ कि मेरे ऊपर थी कि उन्होंने ऐसा योगदान करने के लिए मुझे उपयुक्त पाया और मुझे अवसर दिया।
एक चिट्ठी भी आपको आई है सर राम मंदिर ट्रस्ट की तरफ से, क्या है वो चिट्ठी और क्या था उसमें?
राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष श्री नृपेंद्र मिश्र जी ने मेरे लिए जो ये मैंने सप्लाई उस समय किया था, समय पे सप्लाई किया, क्वालिटी का और जिस रेट पे चाहिए था सप्लाई करके जो कोऑर्डिनेट करा करके समय पे भिजवाया, उसके लिए एक धन्यवाद पत्र आया है कि आपने राम मंदिर निर्माण में एग्रीगेट भेज करके जो योगदान किया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद किया गया है। तो मैं आपके माध्यम से श्री नृपेंद्र मिश्र सर का भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। शीलेंद्र सिंह जी हमारे साथ मौजूद थे और उप सचिव हालांकि अभी वल्लभ भवन मंत्रालय में, और उस समय छतरपुर के डीएम थे आप, और उनके कार्यकाल के दौरान ही जो पत्थर बुलवाया गया था राम मंदिर के बेस को रखने के लिए, उस पूरे को कोऑर्डिनेट करने का काम बहुत महत्वपूर्ण भूमिका, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी जो आपने निभाई थी। और व्यक्तिगत तौर पे वो भी इसको भगवान राम का आशीर्वाद ही मानते हैं कि जिस टेन्योर में वो वहाँ मौजूद थे उस वक्त उनको ये काम करने का मौका मिला। भोपाल से कैमरामैन दिनेश भोयर के साथ आदित्य श्रीवास्तव, डीडी न्यूज़।